तो रास्तान पुलिस के लिए वर्दी की जंग की इस प्रश्णोतरी श्रेंकला में आपका स्वागत है इस श्रेंकला के थे तहम महिला अंबाल अपराद रथा कंप्यूटर का परिचय से सम्मंदित महत्पूर्ण प्रश्णों का संकलन लेकर आते हैं आपके लिए तो दोस्तों इस वीडियो में हम बाल अस्राम और बाल विवास सम्मंदित प्रश्णों को संकलित करके लाए हैं प्रश्णा अच्छे लगने पर दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ सेर करें इस से इसी के साथ तो पहला प्रश्ण है बारत में कार खाना कानौन 1948 के तेट किस आयू से कम उम्र वाले बच्चों को बालक की स्रेड़ी में रखा गया है तो इसमें आपके 14 वर्स 15 वर्स और 18 वर्स हैं तो इसमें ऑप्शन दो सही हो जाईगा 15 वर्स 1908 के तेट 15 वर्स तक के आयू के बच्चों को बालक की स्रेड़ी में रखा गया है दूसरा प्रशन देको भारत में बाल स्रम को प्रतिबंदेत करने है तू बाल स्रम परतिसेद्यों विनियमन अधिनियम कब बनाया गया ओप्शन है 1988, 1985, 1991 और 1966 तो इसमें ओप्शन 4 सही हो ज प्रशन 1 अगला प्रशन है सविदान के किस अनुछेद में 14 या कम आयू के बच्चों को किसी कार खाने खान या अन्ये खतरना उज्वों के नियोजन पर प्रतिबंद लगया गया तो दोस्तों ये आपको पता होगा कि मूल अधिकार है ये कमारे समिदान में नागरिकों क का जिसमें सोचन के विरुद्ध मौल अधिकार हैं इसमें ये बाल स्रम के लिए नियम निर्दारित किये गए हैं तो यह दूछे चोबीस में हैं सोचन के हैं गई अगला अगी तो राष्टी आयो कि स्टापना कंगी गई तो दोस्तो इसमें राष्टायो कि स्टापना कंगी गई तो अगला प्रशन देखो कि राज्तान में सरवादिक संक्या में बायल विवा चाइल्ड मेरिज किस दिन संपन होते हैं ओफशन है फिफल फूर निवा दूसरा राम नवमी तीसरा गणगोर चोता आक्से तर्थिया तो किस दिन सरवादिक विवा होते हैं राज्तान में तो ये आपके लिए जाना पे नेक्स्ट अपने लिए के बाल विवा अधिकतर समाज के किस वर्ग में परसलिते प jij g तो इसमें आप देख सकते हो पहला और दूसरा दोनों सही है तो ऑप्सन तीन हो जाएगा क्या दोनों में एक तो पिछड़ा एक ग्रामिड एक शिक्सित और क्रिशक शबुदाव जो जो इसके दूसर परिणामों से अउगत नहीं है वह बाल विवा वहां पर ज्यादा परचलित है अगला है कि बाल विवा का दूसर परिणाम क्या है दोस्तों तो इसमें ऑप्सन है बालिकाओ के मा दूसर परिणाम के हैं तिनुए दूसर परिणाम है बाल विवा के तो चार सही उतर हो जाएगा इसमें नेक्स्ट क्वेस्टन की तरब बढ़ीगा का बाल विवा को समप्त करने का सरवादिक उप्युक्त उपाई क्या है तो पहला उप्सन है सिक्सा काव्यापक परसार द निर्वान तो इन सभी में सबसे जो परवावी है वह सिक्षा का व्यापक प्रशार है सिक्षा प्राप्ति के द्वारा या सिक्षा के प्रसार के द्वारा हम बाल विवा पर नियंतर्ण पा सकते हैं रोक लगा सकते हैं अगला जो प्रश्ण है वह देख सकते हो आप स्क्र सार्दा एक्ट के रूप में था जिसमें हर विलास सार्दा ने इसमें प्रियास किया था जिसके लिए यह सार्दा एक्ट के तोर पर लागू किया गया तो दोस्तों अगला प्रश्ण है के बाल विवा को प्रतिबंदित करने विवा की नियुंतम आयू निश्चित करने है त सारदा एक्ट कब लागू किया गया था हमारे देश में तो सारदा एक्ट कब लागू किया गया दोस्तों कि इसके लिए ओप्सण एक अप्रेल 1930 कि दूसरा ओप्सण है एक जनवरी 2021 31 कि तीसरा ओप्सण है आट मार्च 1930 चौता है पांच सितमबर 1929 तो इसमें एक अप्रेल 1930 को यह सार्दा एक्ट लागू कर दिया गया था एक अप्रेल 1930 को यह एक्ट डॉक्टर हर्विलास सार्दा के नेत्रित्वे में लागू किया गया उनकी मांग के अनुसार इन पर कारी किया गया यह एक्ट उनके नाम पर सार्दा के तोर पर लागू किया गया तो दोस्तों यह था बहुत ही मैं आतपूर्ण बाल स्रम और बाल विवह के कुछ अच्छे खासी प्रश्णों का सेलेक्टेड प्रश्णों का वीडियो कैसा लगा वीडियो दोस्तों कमेंट मोक्स में जरूर बताना और अगर यूटुब चैनल अगले वीडियो में थैंक्यों धन्यवाद कि अक्राणें